जब भी कोई स्टूडेंट एक नया कोर्स स्टार्ट करता है, उसके माइंड में तीन चार क्वेश्चन जो होते हैं वो मेन मेन होते हैं कि जो मैं स्टार्ट करने वाला हूँ उसका क्या स्कोप भी है कि नहीं मार्केट में, कि कॉस्ट क्या आएगी, कि ड्यूरेशन क्या है, ठीक है। ऐसे कुछ बेसिक से सवाल होते हैं जो बच्चे के माइंड में होते हैं। तो ऐसे एक क्वेश्चन का आंसर मैं इस वीडियो में दूंगा, वो है कि सर CS Course में ड्यूरेशन कितनी लगती है, कंपनी सेक्रेटरी कोर्स में टाइम कितना लगता है। तो इस वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं, ठीक है। तो पहली बात, ये वीडियो उन बच्चों के लिए ही है जो बच्चे क्या हैं कि with dedication, with hard work, with consistency study करते हैं, ठीक है। जो बच्चे क्या हैं कि लास्ट में आके जिनको पढ़ने की आदत है, ठीक है, उन बच्चों के लिए ये वीडियो नहीं है, क्योंकि उनके लिए तो CS Course में एक कहावत लागू होती है कि ज़िंदगी का यही जुनून है, ज़िंदगी का यही जुनून है, जून के बाद दिसंबर और दिसंबर के बाद जून है। तो उन बच्चों के लिए वीडियो नहीं है, ठीक है। तो बच्चे जो डेडिकेशन के साथ स्टडी करते हैं, with hard work, with consistency study करते हैं, ठीक है, वही ये वीडियो देखें। अब मैं बता रहा हूँ एग्जैक्टली टाइम लगता कितना है। कई बच्चों को लगता है कि सिर्फ पाँच साल सात साल लगते हैं, ठीक है। ये उन्हीं बच्चों के लिए जिनके लिए मैंने कहावत अभी बोली थी। तो चलिए समझिए ध्यान से, तो टाइम लगता कितना है। देखिए पहली बात, मान लीजिए एक मैं प्रिजम्पशन लेता हूँ कि आप मार्च दो हज़ार इक्कीस में प्लस टू में अपीयर हुए। मार्च दो हज़ार इक्कीस में क्या है कि आप प्लस टू में अपीयर हो गए, ठीक है। अब आप एग्ज़ाम दे सकते हैं मई दो हज़ार इक्कीस में। मई दो हज़ार इक्कीस में क्या है कि आप सी एस ई टी के एग्ज़ाम दे सकते हैं, सी एस ई टी के, ठीक है। तो यानी कि मार्च में अभी आपने प्लस टू के एग्ज़ाम दिए ही थे, फिर अप्रैल मई, तो दो महीने के अंदर क्या है कि आपके सी एस ई टी के एग्ज़ाम हो गए, ठीक है। तो विद इन टू मंथ्स क्या है कि आपने C S E T clear कर ली। फिर क्या है कि अगर आप इकतीस मई तक फॉर्म सबमिट कर देते हैं cs Executive का, ठीक है, और आप साथ साथ स्टडी करते हैं, तो आपके दिसंबर दो हज़ार इक्कीस में, दिसंबर दो हज़ार इक्कीस में क्या है कि C S executive both group clear हो जाते हैं, C S executive both group, ठीक है, C S executive both group, ठीक है। अब इसका रिजल्ट कब आता है? पच्चीस फरवरी दो हज़ार इक्कीस को क्या है इसका रिजल्ट आ जाएगा, पच्चीस फरवरी दो हज़ार इक्कीस को। मान लीजिए आप मेहनत से पढ़े और आप पास हो गए, तो कहने का भाव यही है कि आपने एक अप्रैल को मान लीजिए अभी सी एस स्टार्ट की थी, एक अप्रैल से लेके फरवरी तक, यानी कितने महीने हो गए आपके, आपकी गिनती के ग्यारह महीने। तो ग्यारह महीने के अंदर क्या है कि आपकी cs Executive क्लियर है, विद इन इलेवन मंथ्स क्या है कि आपकी cs Executive क्लियर है। अब बेटा यहाँ से शुरुआत होती है मेन, वो है चौबीस महीने की ट्रेनिंग।
ट्वेंटी फोर मंथ्स की क्या है ट्रेनिंग, ठीक है। अब ट्वेंटी फोर मंथ्स की ट्रेनिंग के बीच में क्या है कि आपके जैसे अभी आपके दिसंबर दो हज़ार इक्कीस में क्या एग्जाम क्लियर हुए Executive के, और बारह महीने के अंदर ही क्या है कि आपके दिसंबर दो हज़ार बाईस में क्या है आपके प्रोफेशनल के एग्जाम हो जाते हैं दिसंबर बाईस में, ठीक है। दिसंबर बाईस में ही क्या है कि आपके, ठीक है, एग्ज़ाम हो जाते हैं, यानी कि दिसंबर इक्कीस से बाद दिसंबर बाईस में, ठीक है, आपके क्या है कि सी एस प्रोफेशनल के एग्ज़ाम आपके क्लियर हो जाते हैं, यानी और साथ में चौबीस महीने की ट्रेनिंग चलती रहती है। तो कहने का भाव ग्यारह महीने एक और चौबीस महीने एक, इंक्लूडिंग ट्रेनिंग, आपकी ट्रेनिंग भी होगी, सी एस सी टी भी क्लियर होगी, cs executive भी क्लियर होगी, सी एस प्रोफेशनल भी क्लियर होगी। और सी एस प्रोफेशनल में मान लीजिए एक दो टाइम ज़्यादा लग भी जाती हैं, जहाँ बारह महीने में क्लियर करना है मान लीजिए दो साल लग जाते हैं, और साथ साथ ट्रेनिंग कंप्लीट हो जाती है, तो आपका थर्टी फाइव मंथ्स में सारा का सारा सी एस क्या है कंप्लीट हो जाता है, ठीक है। तो पैंतीस महीने की कह सकते हैं कि आप टोटल ड्यूरेशन है, आप इसको रफली आप तीन साल मान लीजिए, तो तीन साल कुल मिला के क्या है ड्यूरेशन है, इससे ज़्यादा ड्यूरेशन इसकी नहीं है। इसमें सारी ट्रेनिंग भी आ गई आपकी, ठीक है, आपका सी एस सी टी भी कवर हो गया, जो कंपलसरी आप B.Com है, एम कॉम है, कुछ भी हैं, ठीक है, आपको क्या है कि सी एस सी टी करनी पड़ती है। दो तीन एक्सेप्शंस हैं, छोड़िए उसको, ठीक है, जिन्होंने क्या है सी ए फाइनल क्लियर कर रखी है या सी एम ए फाइनल क्लियर कर रखी है, उनको वो एग्जम्पशन है। तो आपको सीधा सीधा याद रखना है कि तीन साल कुल मिला के क्या है आपका क्या है ये ड्यूरेशन है। तीन साल अगर आप विद डेडिकेशन स्टडी करते हैं, तीन साल आप पढ़ाई करते हैं अच्छे से, ठीक है, आप अच्छे से ट्रेनिंग कीजिए। दो साल की जो ट्रेनिंग है वो अटमोस्ट इंपॉर्टेंस है, ठीक है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है उसकी, ठीक है। ट्रेनिंग अच्छे से कीजिए, नहीं तो आपकी वैल्यू नहीं रहेगी। अगर आप खाली पास होने के चक्कर में फंस गए, ठीक है, और आपने ट्रेनिंग अच्छे से नहीं करते, फिर आपकी वैल्यू जीरो, ठीक है, समझिए। सी एस सी टी कीजिए, cs executive, यहाँ तो आप किताबी कीड़ा बनिए अच्छे से, बट नॉलेज एक्वायर कीजिए, पढ़िए, ठीक है, एक आपको वर्किंग नॉलेज चाहिए होती है, बट आप जब आगे जाते हैं सी एस प्रोफेशनल लेवल पे आपको चाहिए प्रोफेशनल नॉलेज, तो अच्छे से इसको क्लियर कीजिए, ठीक है। तो कुल मिला के कहने का भाव क्या है कि छत्तीस महीने तीन साल के अंदर क्या है कि आप सी एस पूरी क्लियर कर जाते हैं, ठीक है। अगर आप प्लस टू के बाद ज्वाइन करते हैं तो साथ साथ B.Com हो रही होगी, तो B.Com के साथ ही आप क्या बन जाएंगे, सी एस, ठीक है। तो चलिए बेटा, इस वीडियो में इतना ही है। आप इस वीडियो को अभी तक अगर लाइक नहीं किया, ठीक है, और Channel Subscribe नहीं किया तो पहले ये काम कर लो, फटाफट लाइक कर दो, ठीक है, और Channel को Subscribe कर लो। Thank you बेटा।